Friends, welcome to exam trainer YouTube channel. Exam trainer YouTube channel में आपका स्वागत है। तो आज के इस सीरीज़ में हम देखेंगे पिछले वर्ष के प्रश्न यानी ntpc और group d एग्जाम के लिए रसायन विज्ञान के महत्वपूर्ण क्वेश्चनों को। और इस पार्ट का ये आपका इस सीरीज़ का ये आठवां लेक्चर है, तो आप प्लीज़ फर्स्ट लेक्चर से ज़रूर देखें। तो प्लीज़ आप इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ में बेल आइकन भी प्रेस कर लें ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको इसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और यदि वीडियो अच्छा लगता है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के पास इसे शेयर भी करें और जो भी आपको सुझाव देना आप हमें कमेंट के माध्यम से अपनी सुझाव दे सकते हैं। चलिए स्टार्ट करते हैं, क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आज का क्वेश्चन आपके सामने ये रहा। आज के सामने आपके सामने आप आज का पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सी एक उत्कृष्ट यानी नोबेल धातु है? लोहा, चांदी, कांस्य, एल्युमिनियम। तो नोबेल यानी कि उत्कृष्ट जो धातु है वह है आपका चांदी, यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी, चांदी आपका राइट आंसर होगा, ऑप्शन नंबर बी सही है। अब इसकी डिटेल्स के बारे में बात करते हैं तो रसायन विज्ञान में उत्कृष्ट धातुएं या नोबल धातु वे धातुएं हैं जिनका आर्द्र वायु के संपर्क में रहने के बावजूद क्षरण और ऑक्सीकरण बहुत कम होता है। रजत यानी चांदी, सोना, प्लेटिनम, रोडियम, पैलेडियम आदि प्रमुख क्या है, उत्कृष्ट धातुएं हैं। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। हवा में मौजूद निम्नलिखित गैसों में से कौन सी गैस पीतल के मलिनीकरण के लिए जिम्मेदार है? हवा में मौजूद निम्नलिखित में से कौन सी गैस जो है पीतल के मलिनीकरण के लिए जिम्मेदार है? पहला ऑप्शन है hydrogen sulphide, carbon dioxide, nitrogen और कार्बन मोनोऑक्साइड। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number A है, हाइड्रोजन सल्फाइड है। इसका हवा में मौजूद हाइड्रोजन सल्फाइड गैस है जो गैस पीतल के मलिनीकरण के लिए जिम्मेदार है। अब इसकी डिटेल्स के बारे में बात करते हैं तो पीतल एक मिश्र धातु है जो तांबे और जस्ते के संयोग से बनती है और हवा में उपस्थित हाइड्रोजन सल्फाइड यानी एच टू एस एक अकार्बनिक रासायनिक यौगिक है जिसका अणु सूत्र है एच टू एस। यह एक रंगहीन गैस है जिसकी गंध सड़े अंडे जैसी होती है और यह हवा से भारी है तथा पीतल के संपर्क में आने पर उसका मलिनीकरण यानी कि डिस डिस्कलरेशन कर देती है। तो यह डिस्कलरेशन कर देती है यानी उसका कलर जो है ख़राब कर देती है। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। कौन खराब करता है पीतल का कलर? तो hydrogen sulphide H two S. Next question की बात करते हैं। सी सिक्स एच सिक्स क्या है? हाइड्रोकार्बन है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है या बेंजीन है या टॉल्यून है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है ऑप्शन नंबर क्या है, हाइड्रोकार्बन भी है और यह बेंजीन भी है। इसका नाम है सी सिक्स एच सिक्स बेंजीन और सी एच फोर आपका मीथेन होता है। इस तरह सभी के जो है एल्केन एल्काइन सभी श्रेणी के हैं। तो ये है आपका हाइड्रोकार्बन और बेंजीन, ए और सी ऑप्शन दोनों सही है। अब इसकी डिटेल्स है कि C six C six H six को बेंजीन या धूपेन्य कहा जाता है जो एक हाइड्रोकार्बन है और बेंजीन का अणुभार सिक्स कार्बन परमाणुओं से बना होता है जो एक छल्ले की तरह जो है जुड़े होते हैं तथा प्रत्येक कार्बन परमाणु से एक हाइड्रोजन परमाणु जुड़ा होता है। परंतु जो है ये ऑप्शन ए और सी जो है क्या होगा, दोनों सही होगा। जैसे ये एक कार्बन परमाणु है और एक कार्बन परमाणु से ये आपके कार्बन परमाणु है और ये आपके एक कार्बन परमाणु से एक छल्ले जुड़े होते हैं किसके, हाइड्रोजन के। प्रत्येक कार्बन परमाणु से एक हाइड्रोजन परमाणु क्या होता है, जुड़ा होता है। तो यह है आपका इसकी संरचना, आप यहाँ पर देख सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। मैग्नीशिया मिल्क का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है? मैग्नीशिया मिल्क का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है? घुट्टी यानी लैक्सेटिव के द्वारा, दर्दनाशक, शामक औषधि, सीडेटिव के द्वारा या एंटीबायोटिक। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number A है, घुट्टी यानी लैक्सेटिव के द्वारा जो है मैग्नीशिया मिल्क का प्रयोग किया जाता है, ऑप्शन नंबर ए सही है। अब इसके डिटेल्स के बारे में बात करते हैं तो मिल्क ऑफ मैग्नीशिया समसामयिक कब्ज, पेट की खराबी, खट्टी डकार और घुट्टी यानी लैक्सेटिव के उपचार के लिए प्रयोग किया जाता है, मिल्क ऑफ मैग्नीशिया। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। बारूद में मुख्य रूप से क्या शामिल होता है? तो बारूद में जो है calcium sulphate, potassium nitrate, lead sulphide, zinc sulphide. तो बारूद में जो है पोटेशियम नाइट्रेट का जो है शामिल किया जाता है, पोटेशियम नाइट्रेट मिलाया जाता है बारूद में। यानी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है ऑप्शन नंबर बी। इसके डिटेल्स के बारे में बात करते हैं तो बारूद एक विस्फोटक रासायनिक मिश्रण है और इससे गन पाउडर या अपने काले रंग के कारण काला पाउडर भी कहते हैं। और बारूद गंधक, कोयला एवं सोरा, पोटेशियम नाइट्रेट या साल्ट पीटर का मिश्रण होता है। किसका? साल्ट पीटर यानी पोटेशियम नाइट्रेट या साल्ट पीटर का क्या होता है, मिश्रण होता है। तो ये इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। निम्नलिखित में से किसमें एथेनॉइक एसिड होता है? एथेनॉइक एसिड होता है किसमें? नींबू के रस में या संतरे का रस में या सफ़ेद सिरके में या टमाटर केचप में। तो इस क्वेश्चन का right answer option number C, सफ़ेद सिरके में जो है एथेनॉइक एसिड होता है। इसका right answer option number C, सफ़ेद सिरका जो होता है उसमें क्या होता है, एथेनॉइक एसिड होता है। अब इसकी नेक्स्ट डिटेल्स की बात करते हैं तो एसिटिक अम्ल यानी एथेनॉइक अम्ल एक मोनोकार्बोजोलिक कार्बोक्सिलिक अम्ल एसिड है, क्योंकि इसमें केवल एक जो है सी डबल ओ एच समूह होता है। इसका स्वाद जो है क्या होता है, खट्टा और गंध तीखी होती है और यह सिरके का मुख्य घटक होता है। सिरका आमतौर पर पानी में एसिटिक अम्ल का तीन से सात प्रतिशत विलयन होता है और निर्जल एसिटिक अम्ल यानी कि हिमनदीय एसिटिक अम्ल ग्लेशियल एसिटिक एसिड के रूप में जाना जाता है। और ethanoic acid C H three C double O H सूत्र वाला कार्बनिक अम्ल एसिड होता है, जिसकी संरचना जो है नीचे आपको दिखाया गया है, आप इसे जो है समझ सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं।
निम्नलिखित में से किस विकल्प को हास्य गैस कहते हैं? तो ये कहते हैं नाइट्रस ऑक्साइड को, यानी कि N two O. Nitrous oxide को हम क्या कहते हैं? हास्य गैस कहते हैं। इसका राइट आंसर है option number A, nitrous oxide. अब इसकी डिटेल्स के बारे में बात करते हैं तो सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में इंग्लैंड के वैज्ञानिक जोसेफ प्रिस्टले ने नाइट्रस ऑक्साइड यानी एन टू ओ अर्थात हास्य गैस की खोज की थी और इस गैस को सूंघने पर यह गैस हमारे रक्त में मिश्रित होकर दिमाग को उत्तेजित कर देती है और इसी उत्तेजना के कारण मनुष्य जो है जोर जोर से हंसने लगता है। इसका प्रयोग शल्य क्रिया और दंत चिकित्सा में संवेदन संवेदनाहारी एनेस्थेटिक के रूप में होता है और अधिक मात्रा में लॉफिंग गैस को सूंघना हानिकारक हो सकता है। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नाइट्रस ऑक्साइड जो है लॉफिंग गैस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी गैस हास्य गैस के रूप में लोकप्रिय है? तो आप अभी हमने देखा नाइट्रस ऑक्साइड जो है, नाइट्रस ऑक्साइड जो है हास्य गैस के रूप में जो है लोकप्रिय है। अब इसकी डिटेल्स है, यानी कि नाइट्रस ऑक्साइड होगा, नाइट्रिक ऑक्साइड नहीं, ये गलत है, ये आपका ऑप्शन नंबर सी सही है। नाइट्रस ऑक्साइड आपका राइट आंसर है एन टू ओ। अब इसकी डिटेल्स है कि सत्रह सौ बहत्तर ईस्वी में इंग्लैंड के वैज्ञानिक जोसेफ प्रिस्टले ने नाइट्रस ऑक्साइड यानी एन टू ओ अर्थात हास्य गैस की खोज की थी। किसने? जोसेफ प्रिस्टले ने हास्य गैस की खोज की थी और इस गैस को सूंघने पर यह गैस हमारे रक्त में मिश्रित होकर दिमाग को उत्तेजित कर देती है और इसी उत्तेजना के कारण मनुष्य जो है जोर जोर से हंसने लगता है। और इसका प्रयोग जो है शल्य क्रिया और दंत चिकित्सा में संवेदनहा संवेदनाहारी एनेस्थेटिक के रूप में होता है और अधिक मात्रा में लॉफिंग गैस को सूंघना हानिकारक हो सकता है। तो यह इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। शक्कर के घोल में शक्कर एक क्या है? विलायक है, घुला हुआ पदार्थ है या कोलाइड है या सस्पेंशन है? तो शक्कर के घोल में शक्कर जो है घुला हुआ पदार्थ कहलाएगा, यानी इस क्वेश्चन का right answer option number B. अब इसकी डिटेल्स कि दो या दो से अधिक पदार्थों के समांगी मिश्रण को हम क्या कहते हैं? विलयन कहते हैं। और घुलने वाले पदार्थ को विलेय और घुलाने वाले पदार्थ को विलायक कहते हैं। तो जो चीनी है ये क्या है आपका? विलेय है, यानी घुला हुआ पदार्थ को विलेय, और जो घुल घुलाने वाले पदार्थ को जिसके अंदर घुलता है उस पदार्थ को हम कहते हैं विलायक। जहाँ गैसों या कोई ठोस किसी द्रव में घुलता है तब द्रव को विलायक एवं गैस या ठोस को विलेय कहते हैं। जैसे चीनी एवं पानी के घोल में चीनी क्या है? विलेय है, एवं पानी क्या होगा? विलायक होगा। इसी प्रकार नमक एवं पानी के घोल में नमक विलेय है और पानी विलायक है। जिसमें घुलता है वो विलायक और जो घुल जाता है उसे विलेय कहते हैं। तो यह है इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। टूथपेस्ट की सामग्रियों में कौन सा एक नहीं है, कौन सा एक प्रयोग नहीं किया जाता? Fluoride, sodium carbonate, calcium carbonate और मैग्नीशियम कार्बोनेट। तो टूथपेस्ट जो होता है उसके सामग्रियों में सोडियम कार्बोनेट जो है प्रयोग नहीं किया जाता, यानी इस क्वेश्चन का right answer option number B, sodium carbonate का प्रयोग टूथपेस्ट की सामग्रियों में नहीं किया जाता। क्यों नहीं किया जाता, आइए डिटेल्स देखते हैं।
तो डिटेल्स है कि टूथपेस्ट बनाने में प्रयोग होने वाली सामग्रियाँ क्या है? फ्लोराइड है, कैल्शियम कार्बोनेट है और मैग्नीशियम कार्बोनेट आदि का प्रयोग किया जाता है। लेकिन सोडियम जो कार्बोनेट का एक जो है क्या है, कार्बनिक यौगिक है, इसका हम प्रयोग जो है अकार्बनिक यौगिक है। सोडियम कार्बोनेट एक अकार्बनिक यौगिक है, यानी N O two C O three है। इसका उपयोग कपड़ा धोने के लिए सोडा के रूप में प्रयोग किया जाता है। सोडियम कार्बोनेट का उपयोग जो है कपड़ा धोने के लिए सोडा के रूप में किया जाता है और जो जल की कठोरता को दूर कर देता है और इसका जलीय घोल जो है क्षारीय होता है और यह जल में अति विलेय है, यह टूथपेस्ट में शामिल नहीं होता। तो यह इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कीटनाशक यानी डीडीटी का आविष्कार किसने किया था? Othmar Ziegler, Paul Hermann Muller, Arthur fixers Fischers और फेलिक्स हफ हफमन। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number B है, पॉल हरमन मुल्लर जो है डीडीसी का आविष्कारक हैं। कीटनाशक डीडीटी का आविष्कारक जो है पॉल हरमन मुल्लर है, यानी इस क्वेश्चन का right answer option number B. अब इसके डिटेल्स के बारे में बात करते हैं। तो डिटेल्स से सर्वप्रथम अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में स्विस रसायन पॉल हरमन मुल्लर ने संश्लेषित कीटनाशक डीडीटी यानी डाइक्लोरो डिफाइन ट्राइक्लोरेथेन का आविष्कार जो है किया था, डीडीटी का आविष्कार किया था और का आविष्कार किया था, जो वर्ष उन्नीस सौ उनतालीस में द्वितीय विश्व युद्ध के दौरान मलेरिया एवं हैजा की बीमारी को रोकने के लिए प्रयोग किया गया था और इसके लिए वर्ष उन्नीस सौ अड़तालीस में इन्हें नोबेल पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया था, जिसकी संरचना आप यहाँ पे देख सकते हैं डीडीटी की संरचना, ठीक है। Dichloro diphenyl diphenyl dichloro dichloro diphenyl और ट्रीलोथीन। तो ये इस प्रश्न का डिटेल्स। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। C twelve H two twenty two O eleven, C twelve H twenty two O eleven किसके रूप में भी जाना जाता है? रेत, चीनी, नमक और क्ले। तो इस क्वेश्चन का जो right answer option number B है, चीनी के रूप में जाना जाता है। चीनी का फॉर्मूला है C twelve H twenty two और ओ इलेवन। तो ये आपका चीनी के रूप में जाना जाता है, ऑप्शन नंबर बी सही है। अब इसके डिटेल्स के बारे में बात करते हैं। तो C twelve H twenty two O eleven चीनी यानी शक्कर के रूप में जाना जाता है और जिसका रासायनिक नाम जो है सुक्रोज है। और सुक्रोज जो है C twelve H twenty two O eleven एक यौगिक होता है जो टूटने पर एक अणु ग्लूकोज यानी C six H twelve O six एवं एक अणु fructose C six H twelve O six बना लेते हैं और इन दोनों अणु को पॉलीसैकेराइड्स कहते हैं। तो ये है इस प्रश्न का डिटेल्स।
तो उम्मीद करते हैं वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। यदि अच्छी लगी है तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, अपने दोस्तों के पास ये शेयर भी करें और जो भी आपको सुझाव देना आप हमें कमेंट के माध्यम से अपनी सुझाव दे सकते हैं। तो प्लीज़ आप इस Exam Trainer यूट्यूब चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन आएगा उसे भी प्रेस कर लें ताकि जो भी वीडियो हम आपके लिए अपलोड करें आपको उसका नोटिफिकेशन मिलता रहे। और यदि वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। तो आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं आपसे अगली क्लास में। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, ऑल the best.